मैं इस वक्त सिद्रौत इलाके में खड़ा हूं और एक रिहायशी घर में अभी हमास की तरफ से दागा गया रॉकेट गिरा है। अब से तकरीबन 15 मिनट पहले तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरह से जहां रॉकेट गिरा है उस घर के बैकयार्ड में, ये पिछला हिस्सा है, पूरी तरह से तबाही हुई है। जो सामान था, टेम्परेरी किचन बनाया हुआ था यहाँ, वो पूरा उड़ गया है इसमें और चारों तरफ जो है वो काले और जले हुए सामान की तस्वीर देख रहे हैं आप। सिद्रौत इलाका तकरीबन 5 से 10 किलोमीटर के दायरे में आता है, जो गाजा से लेकर इजराइल के इस पूरे एरिया को कवर करता है। अब इधर ये तस्वीर दिखाते हैं कि जो ये धमाका हुआ है उस धमाके की वजह से आप देखिए यहाँ पर ये इलेक्ट्रिसिटी का पोल था, ये पूरा जल गया और इस गाड़ी को नुकसान पहुंचा है। अभी अभी इसकी आग बुझाई गई है और ये इस जगह पर देखिए आप, यहाँ इसका पूरा इम्पैक्ट था, इस जगह पर पूरा इम्पैक्ट हुआ है और यहाँ से अंदर इसने मार की है। रुक रुक कर दोनों तरफ से जो गोले दागे जा रहे हैं उसका नुकसान आम रिहायशियों को भी झेलना पड़ रहा है। ये आपको गली दिखाते हैं, पूरी स्ट्रीट है जहां रिहायशी इलाका है और इस रिहायशी इलाके में इजरायली लोग रहते हैं, लेकिन फिलहाल यहां पर कोई भी नहीं था क्योंकि जब से युद्ध का आगाज हुआ है उसके बाद से तमाम लोगों को यहां से जाने के लिए कह दिया गया था, इसलिए सारे घर खाली पड़े हैं। और ये इस साइड गाजा की तरफ से आया हमास का रॉकेट यहां गिरा। आमतौर पर कासम नाम का रॉकेट दागा जाता है जो कि अनगाइडेड होता है और उसकी वजह से ये आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा नुकसान हुआ है। सब कुछ जलकर राख हो गया, ये भी पता नहीं चल पा रहा है कि आखिर क्या चीज थी क्या नहीं था, लेकिन ये काफी बड़ा हमला हमास की तरफ से किया गया है जिसमें यहाँ रिहायशी इलाके में तबाही के निशान अब बाकी हैं। इस तरह के हमले यहाँ रह रहकर हो रहे हैं। कल रात भी चाहे सीरिया की बात करें, चाहे हम हमास के गाजा पट्टी की बात करें, वहां से इस तरह के हमले लगातार किए जाते रहे हैं और इजरायली लोग इसके लिए तैयार भी रहते हैं। इसीलिए ये सारे घर अब खाली पड़े हुए हैं, लेकिन बावजूद उसके जहां जहां मैपिंग के जरिए हमास को लगता है कि वो इजराइल को परेशान कर सकते हैं, इजराइल को नुकसान पहुंचा सकते हैं, वहां वहां हमला किया जाता है। तो ये एक रॉकेट जो दागा गया रिहायशी इलाके पर, उसने एक घर के बैकयार्ड को पूरी तरह से बर्बाद करके रख दिया और ये ये रॉकेट जो है वो गाजा की तरफ से आया था। इस तरह की हरकतें चलती रहती हैं यहाँ पर। इस नुकसान में अभी और इजाफा होगा। जैसे जैसे वॉर और ज्यादा भीषण होती जा रही है उसी तरह से हमले भी बढ़ते जा रहे हैं। अश्कलोन से लेकर सिद्रौत तक हर जगह पर रॉकेट दागे जाते हैं। इन्हीं इलाकों से हम आपको पल पल की खबर दे रहे हैं और आगे भी देते रहेंगे। तो ये सिद्रौत पर हुए ताजा तगड़े पहले रॉकेट हमले की तस्वीर हमने दिखाई है जो आज दिन दहाड़े हमास की तरफ से किया गया है। कैमरामैन मनीष के साथ जगविंदर पटियाल, ABP news, सिद्रौत, इजराइल।